हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका information gyan और history optional की क्लास में। हम पढ़ रहे थे Mahajanapadas. रिगार्डिंग Mahajanapadas ऑलरेडी दो वीडियो अपलोड हो चुकी हैं। पहली वीडियो में हमने बात करा था कि reasons for the rise of Mahajanapadas और states, and in the second video we have discussed what in detail what were the Mahajanapadas और उनकी कैपिटल्स वगैरह क्या थी, सारी चीज़ें हमने डिटेल में डिस्कस कर ली हैं। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो डिफरेंसेस हैं ना, क्या-क्या डिफरेंसेस हैं फॉर्म ऑफ Government के, क्योंकि दो प्रकार की फॉर्म Mahajanapadas में फॉलो करी जाती थी। पहली थी रिपब्लिकन और दूसरी थी मोनार्की। अब उनके बीच में डिफरेंसेस को हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं, स्टडी करने वाले हैं, ठीक है। देखिए Mahajanapadas की जो टाइमलाइन थी वो ये वाली थी, तो इसको आपको हमेशा याद रखना है, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त अरुण, बट उससे पहले उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है then do hit the like button and if you really like my video and subscribe to the channel, ठीक है। तो चलिए अब शुरू करते हैं। तो देखिए simply monarchical form of government क्या होती है और रिपब्लिकन फॉर्म ऑफ Government क्या होती है, मैं आपको ऑलरेडी हमारी प्रीवियस वीडियो में डिटेल में समझा चुका हूँ, बट मैं दोबारा समझा देता हूँ। देखिए मोनार्किकल फॉर्म ऑफ Government में जो ना एक मोनार्क होता है, एक पर्सन, एक पर्सनैलिटी जो पूरे स्टेट को हेड करता है जब तक उसे हटाया नहीं जाता, ठीक है। अब सिंपल जो मोनार्क होता है इसमें किंग को सिलेक्ट करा जाता है। समिति, समिति एक कमेटी होती है जो हमने अर्ली वैदिक पीरियड में भी डिस्कस करी थी डिटेल में, ठीक है। उसका लिंक मैं आई बटन में दे दूंगा ऊपर, तो आप उसे पढ़ लीजिएगा, सीख लीजिएगा, ठीक है, देख लीजिएगा उस वीडियो को भी। अब यहाँ पर रिपब्लिकन फॉर्म ऑफ Government में क्या होता है कि जो किंग होता है यानी जो हेड होता है स्टेट का, उसको कहीं ना कहीं इलेक्ट करा जाता है रिप्रेजेंटेटिव्स के द्वारा, ठीक है। तो अब इसमें क्या-क्या डिफरेंसेस हैं इन दो फॉर्म ऑफ Government में, वो हम थोड़ा सा डिटेल में पढ़ लेते हैं। पहले हम पढ़ेंगे मोनार्की के और दूसरी हम पढ़ेंगे रिपब्लिकन फॉर्म ऑफ Government. देखिए हमारा जो इंडिया है वो उसमें भी हम रिपब्लिकन फॉर्म ऑफ Government का जो कॉन्सेप्ट है वो फॉलो करते हैं, क्योंकि हम यहाँ पर अपना जो हेड ऑफ स्टेट है यानी प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है उनको इलेक्ट करते हैं हमारे द्वारा, वो डायरेक्ट, इसलिए यहाँ पर जो डेमोक्रेटिक एलिमेंट है वो भी पाए जाते हैं। देखिए यहाँ पर हमारी कंट्री में यानी इंडिया में जो डेमोक्रेसी है वो इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी है, क्योंकि यहाँ पर जो हमारे हेड ऑफ द स्टेट्स हैं उनको डायरेक्टली पीपल्स के द्वारा इलेक्ट नहीं करा जाता। यहाँ पर हम अपने नुमाइंदे, अपने प्रतिनिधित्व, प्रतिनिधि को चुनते हैं, यानी अपने रिप्रेजेंटेटिव को चुनते हैं ऑन बिहाफ ऑफ that. हमारे जो ऑन बिहाफ ऑफ अस जो हमारे रिप्रेजेंटेटिव होते हैं वो हमारे हेड ऑफ द स्टेट्स को चुनते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर भी ऐसा ही हुआ करता था। अब यहाँ पर मोनार्किकल फॉर्म ऑफ Government में किंग को समिति द्वारा इलेक्ट करा जाता था, जैसे कि वो हमारा एक वर्ल्ड में एक कंट्री है यूके यानी यूनाइटेड किंगडम, वहाँ पर भी मोनार्क है, ठीक है। अब यहाँ पर अर्ली वैदिक पीरियड के बाद यानी जनपद्स में भी जो किंग था उसको समिति के द्वारा सिलेक्ट करा जाता था मोनार्किकल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में। और रिपब्लिकन फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में यहाँ पर किंग को इलेक्ट करा जाता था जो हेड ऑफ द क्लान हुआ करते थे। देखिए ये कैसे क्लान कौन सी हुआ करती थी और कैसे कैसे हेड हुआ करते थे, वो सारी चीज़ें अलग बातें हैं, ठीक है, क्योंकि ये सारी चीज़ें मैंने अपनी पिछली वीडियो में बता दी हैं कि जो क्लान हुआ करते थे, जैसे कि वज्जी महाजनपदा हुआ था वो भी उसमें भी रिपब्लिकन फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट ही फॉलो करी जाती थी। और जो मल्ला जनपदा हुआ करता था उसमें भी republican form of government follow करी जाती थी, ठीक है। अब यहाँ पर मोनार्किकल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में जो चीज़ें हैं ना वो कहीं ना कहीं सेंट्रलाइज पाई जाती हैं, यानी पावर जो है कहीं ना कहीं कन्वर्ज होती हैं किंग्स के हेड में। Kings is suppose to be the ultimate authority, ठीक है। अब यहाँ पर जो रिपब्लिकन फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है यहाँ पर सारी चीज़ें डिसेंट्रलाइज हैं, यानी पावर्स जो है ना डिस्ट्रीब्यूटेड है लेवल में, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर विलेज का भी कुछ ना कुछ कॉन्सेप्ट है और स्टेट का भी कुछ ना कुछ कॉन्सेप्ट है, और फिर नेशनल लेवल पर जो नेशनल लेवल की गवर्नमेंट है उसका भी कोई ना कोई जो रोल है वो है, ठीक है। अब यहाँ पर सारी चीज़ें अथॉरिटेटिव होती हैं, यहाँ पर अथॉरिटेटिव नहीं होती, ठीक है। अब यहाँ पर जो एलिमेंट डेमोक्रेटिक एलिमेंट्स हैं वो नहीं पाए जाते हैं और बहुत ही लेस पाए जाते हैं, क्योंकि यहाँ पर पीपल्स के जो पार्टिसिपेंट, पीपल्स की जो विल है यानी जनरल विल जो होती है उसको ज़्यादा तवज्जो नहीं दी जाती है। But here if we talk about republican form of government, here we see what democratic element, और यहाँ पर पीपल का पार्टिसिपेशन भी देखा जाता है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर पीपल्स जो है अपने नुमाइंदों को चुनते हैं and on the behalf of people वो जो नुमाइंदे होते हैं फिर वो हेड को चुनते हैं यानी किंग को चुनते हैं। तो चलते हैं आगे। अब यहाँ पर हमने देखा कि जो मोनार्किकल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है उसमें जो महान Mahajanapadas चल रहे थे यहाँ पर ब्राह्मणिकल सुपरमेसी हुआ करती थी, ठीक है, कहीं ना कहीं किंग को इलेक्ट करने में, मगर यहाँ पर ब्राह्मण का कोई भी पार्टिसिपेशन नहीं था, यानी पुरोहिताज का कोई भी पार्टिसिपेशन नहीं हुआ करता था, ठीक है। अब यहाँ पर जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो एक इंडिविजुअल के हाथ में रहेगी, मगर यहाँ पर कहीं ना कहीं कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी यहाँ पर इंटैक्ट रहेगी, क्योंकि सारी की सारी पावर जो है यहाँ पर किंग के हाथ में रहेगी। जब एक जने के हाथ में है तो कहीं ना कहीं उसी का बोलबाला चलेगा, तो कहीं ना कहीं जो स्टेबिलिटी है वो इंटैक्ट रहेगी। मगर यहाँ पर जब पॉलिटिकल स्टेबिलिटी अनस्टेबल अनस्टेबल रहेगी, वो ऐसे क्योंकि यहाँ पर जो ना डिसीजन जो होंगे वो कलेक्टिवली डिसीजन लिए जाते होंगे, क्योंकि सबके जो ओपिनियंस हैं वो मैटर करते हैं, तो सबके जब ओपिनियंस लिए जाएंगे तो कहीं ना कहीं इनस्टेबिलिटी कहीं ना कहीं घर करेगी। तो वही चीज़ हमें यहाँ पर देखने के लिए मिलती है। अब यहाँ पर जब किंग का इंटरवेंशन होता है तो कहीं ना कहीं क्रिएटिविटी फिर लेस होगी, कहीं ना कहीं सारी चीज़ें किंग के अनुसार ही होंगी, क्योंकि जो किंग कहेगा फिर उसी चीज़ को फॉलो करा जाएगा ना। अब यहाँ पर यहाँ पर ट्रेड को भी ज़्यादा मतलब ओपन ट्रेड नहीं थी, ठीक है। ओपन ट्रेड जब यहाँ पर नहीं थी तो यहाँ पर क्रिएटिविटी भी नहीं थी, मगर वहीं पर रिपब्लिकन फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में ओपन ट्रेड को ज़्यादा तवज्जो दी गई है। यहाँ पर अगर हम बात करें बुद्धा, बुद्धा ने भी छ-, जो 36 प्रकार की जो वैरायटीज़ थी ना पोट्री की, उनके रिगार्डिंग ट्रेड को ज़्यादा फ्लरिश करा था, ठीक है। अब जो यहाँ पर जो ना क्रिएटिविटी बहुत रहेगी, क्योंकि जब यहाँ पर सारी चीज़ें अलग-अलग मतलब लेवल वाइज डिस्ट्रीब्यूटेड है, यहाँ पर एक किंग के हाथ में सारे की सारी पावर जो है ना वेस्टेड नहीं है, तो यहाँ पर कहीं ना कहीं क्रिएटिविटी फिर उभर कर आएगी, लोगों को अपना व्यूज़ शेयर करने का मौका मिलेगा। जब लोग बाग अपने व्यूज़ को शेयर कर पाएंगे और वो समझ पाएंगे कि चीज़ें कैसे चल रही हैं और हम इन चीज़ों को कैसे हैंडल करें, तो ईजिली उनके अंदर क्रिएटिविटी भी फिर उभर कर आने लगेगी, ठीक है। जैसे कि अगर हम बात करें आज के समय में जो, अ, अ, लाइक अब, अब, अब इस समय में हमें जो ना जो वुमेन्स है उनको बहुत ज़्यादा मतलब फ्रीडम देनी चाहिए, जब भी तो उनके अंदर क्रिएटिविटी जनरेट होगी। क्योंकि अगर एक इंसान काफ़ी सालों से एक पिंजरे में कैद है तो उसको उसके अंदर कहीं ना कहीं फिर जो क्रिएटिविटी जगेगी और वो जानना चाहेगा कि आखिर दुनिया में चल क्या रहा है। ये सारी चीज़ें जब मैं आपको बुद्धिज़्म पढ़ाऊँगा तब उसकी कहानी, इसके रिगार्डिंग एक कहानी भी सुनाऊँगा, ठीक है। तो उसमें वो बहुत ही इंटरेस्टिंग कहानी है, तो आपको अच्छी लगेगी और उसी के रिगार्डिंग वो सारी चीज़ें फिर चलती हैं। मैं आपको सारी चीज़ें कनेक्टेड कर कर लेकर चलूँगा, ठीक है। अब यहाँ पर जब किंग के हाथ में सारे के सारी पावर है तो कहीं ना कहीं जो पनिशमेंट होंगी वो भी स्ट्रिक्टिंग होगी और सीवियर होंगी, क्योंकि किंग तो यही चाहेगा ना भाई उसके एक, अब जब एक ही इंसान के दिमाग में सारा बर्डन है तो वो क्या-क्या चीज़ें देखें, तो वो कहीं ना कहीं फिर जो है ना हराश चीज़ें हो जो होती हैं उनके साथ अपने जो हाथ हैं उनके साथ बांधना चालू कर देगा और उन्हीं के जो, अ, चीज़ है ना उन्हीं को प्रैक्टिस करना चालू कर देगा। मगर वहीं पर जो रिपब्लिकन फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट थी वहाँ पर जो क्या मतलब कोई भी अगर पनिशमेंट दी जाती थी वो कहीं ना कहीं जो क्राइम होता था उसके अकॉर्डिंग दी जाती थी। ज़्यादा कोई वो नहीं कि हाँ भाई तुमने अगर चोरी कर दिया तो तुम्हें कैपिटल पनिशमेंट दी जाए, तो ये सारी चीज़ें वहाँ पर अवेलेबल नहीं थी, ठीक है। अब देखा जाए तो जो मोनार्की थी उसमें कभी भी मतलब नो वैक्यूम तो रहा ही नहीं, मतलब कभी भी जो थ्रोन है, जो गद्दी है, राजगद्दी, वो कभी खाली नहीं रही, क्योंकि यहाँ पर प्रोमिजिनेचर फॉलो करा जाता था, यानी किंग के बाद उसका बड़ा बेटा राजा बनेगा। मगर वहीं पर, वहीं पर ये सारी चीज़ें जो है ना हमें वज्जी महाजनपदा में देखी गई हैं, क्योंकि वहाँ पर जो, अ, थ्रोन है यानी किंग की जो सीट है वो खाली रही है काफ़ी समय तक, ठीक है, तकरीबन 2 सालों तक। तो चलते हैं अब आगे। अब देखिए हमने ये तो जान लिया कि रिपब्लिकन फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होती थी, मोनार्किकल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होती थी, मगर आगे चलकर जब हम मिडाइवल, मिडाइवल इंडिया में भी देखेंगे तो कहीं ना कहीं मोनार्की ही परसिस्ट करती है। वहाँ पर जो रिपब्लिकन फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट यहाँ पर चल रही थी महाजनपदास पीरियड के दौरान, वो आगे चलकर डिक्लाइन कर जाती हैं। Just because of why certain element कुछ ऐसे अकर हो गए थे जिसके रिगार्डिंग, जिसके कारण, जिसके कारण से क्या हुआ कि रिपब्लिकन फॉर्म ऑफ जो गवर्नमेंट है उसका जो अस्तित्व है वो मिट जाता है हिस्ट्री में से, और जो परसिस्ट करती है वो monarchical form of government persist करती है यानी प्रिवेल करती है, ठीक है। वो ऐसा क्यों? देखिए जो रिपब्लिक्स थे उनको जनसंघास भी बोला जाता था।
तो ये जो रिपब्लिकन फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट हुआ करते थे उन्हें जनसंघाज यानी जो पीपल हैं उनके द्वारा एक संघ जो बनाए जाते थे वो बोला जाता था, ठीक है। जन मीन्स पीपल और संघा मीन्स एक ऑर्गेनाइजेशन, एक सोसाइटी कोई भी बनाई जाए तो उसको संघा बोलते हैं, यानी संघ एक तरीका, ठीक है। जैसे कि सोवियत सोशलिस्ट तो सॉरी यूएसएसआर की जो फुल फॉर्म है उसमें जो यूनियन वर्ड आता है ना, यूनियन का मतलब ही संघ होता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको यहाँ पर समझनी है, ठीक है। अब वो क्यों डिक्लाइन हुआ, इस चीज़ पर ज़्यादा जोर दिया जाता है कि आखिरकार जो डिक्लाइन हुआ वो किस क्यों हुआ, क्या रीज़न है उसके पीछे। पहली चीज़ की जब रिपब्लिकन्स होंगे तो वहाँ पर जो है ना पीपल्स का पार्टिसिपेशन होगा और हर कोई अपना जो ओपिनियन है वो शेयर करेगा। तो वहाँ पर जब ओपिनियन शेयर करा जाएगा, डिसीज़न लिया जाएगा, तो कहीं ना कहीं जो डिसीज़न होंगी, डिसीज़न होंगे तो कहीं ना कहीं उसमें फिर लैक ऑफ यूनिटी पाई जाएगी, क्योंकि कोई कुछ बोलेगा कोई कुछ बोलेगा। मगर वहीं पर जब मोनार्किकल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होएगी तो वहाँ पर सीधा किंग ही डिसीज़न लेगा। तो इस वजह से भी एक रीज़न ये भी ठहराया जाता है कि इस वजह से भी रिपब्लिक जो थे वो डिक्लाइन हुए। मगर जब एक समय आता था ना कि मान मानकर चलिए कि कुछ भी एक क्राइसिस का समय आ गया, तो वहाँ पर जो रिपब्लिकन फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में जो क्लान थे ना वो एक जगह नहीं आते थे। जब एक जगह नहीं, जब यूनिटी ही नहीं होगी तो कहीं ना कहीं फिर कहीं ना कहीं जो ना जो उनकी जो स्टेबिलिटी है वो कहीं ना कहीं फिर डगमगाएगी और फिर वो टूटने की कगार पर भी आ जाएगी। तो ये भी एक रीज़न था, ठीक है। अब इस इस चीज़ को लेकर जो है ना जो मोनार्किकल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट थी उन्होंने इस चीज़ का बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठाया, क्योंकि यहाँ पर इनस्टेबिलिटी आ गई थी just because of not having unity, unity among the clans. तो ये सारी चीज़ चीज़ों का जो फ़ायदा है ना वो मोनार्किकल जो फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, यानी अजातशत्रु जब राजा हुआ करते थे तो अजातशत्रु जी ने वसाकरा को वज्जी में भेजा था, वज्जी में भेजा था ताकि जो वज्जी की कॉन्फेडरेसी है ना उसको तोड़ा जाए, ठीक है। अब देखिए जो रिपब्लिकन स्टेट्स जो हुआ करते थे वो थोड़ा थोड़े कहीं ना कहीं आउटलुक में कंजर्वेटिव हुआ करते थे, यानी पुराने ख्यालातों के, वो नई चीज़ों को एक्सेप्ट ही नहीं करना चाहते थे, जिस वजह से वो जो नए वेपन जब उभर कर आए थे, जहाँ पर मगधा के पास काफ़ी सारे वेपन्स आ गए थे, जिसने जिन वेपन्स ने मगधा को एक एज प्रोवाइड कराया, यानी एक यानी एक यानी संपूर्णता प्रोवाइड कराई, जिससे कि वो दूसरे जो महाजनपदास थे उन पर विजय प्राप्त कर पाया, अपनी जो बोलबाला, अपना डोमिनेंस, अपनी हेजमनी है वो क्रिएट कर पाया। तो वो चीज़ें कहीं ना कहीं जो यहाँ पर रिपब्लिकन जो स्टेट थे वहाँ पर रिस्ट्रिक्ट थी, ठीक है। अब जो मोनार्किकल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट हुआ करती थी वहाँ के जो रूरल हुआ करते थे वो कहीं ना कहीं अग्रेसिव पॉलिसी का यूज़ करा करते थे अपने जो राज्य है उसको एक्सपेंड करने में, जैसे कि अजातशत्रु और महापद्म नंदा, ठीक है। ये एमपीएन का मतलब है महापद्म नंदा, ठीक है। अब according to Allahabad pillar, sorry Allahabad pillar ये कहा गया है कि।
जो कुछ रिपब्लिकन्स थी उन्होंने डायरेक्टली मतलब वॉलंटरीली जो समुद्रगुप्त थे उनकी जो जो मतलब साम्राज्य था उनको एक्सेप्ट कर ली, ओवरलॉर्डशिप एक्सेप्ट कर ली थी, ठीक है। जैसे कि मल्लानाज और अर्जुनियाना, तो ये सारे भी रिपब्लिकन स्टेट हुआ करते जिन्होंने ओवरलॉर्डशिप एक्सेप्ट कर ली थी समुद्रगुप्ता की। तो ये थी हमारी कुछ फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के बारे में कि किस प्रकार की फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट फॉलो करी जाती थी Mahajanapadas के पीरियड के दौरान। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी डू कैसी लगी do let me know in the comment box, and if you really like it so please hit the like button और सब्सक्राइब जरूर कीजिए यार, do not forget to subscribe my channel, ठीक है। और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए, it is going to be a very big series of history, ठीक है, जहाँ पर मैं सारी चीज़ें एक्सप्लेन करने वाला हूँ, ठीक है। तो सो आपका धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने मेरी वीडियो पूरी देखी। Thanks for watching. आपसे फिर मुलाकात होगी एक और नई वीडियो में एक और नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।